देखिए तीन नंबर कह रहा है ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, देख लीजिए, जिसमें बराबर भुजाओं ए सी और ए बी पर, अच्छा ये ए सी और ए बी बराबर दिया है, ठीक है, क्रमशः शीर्ष लंब BE और CF खींचे गए हैं। अच्छा यहाँ पर देखिए ये BE सॉरी BE जो है और ये CF जो है ये दोनों शीर्ष शीर्ष लंब है जो इन भुजाओं पर खींचे गए, AC पर और AB पर। तो ये शीर्ष लंब है, ये लंब खींचे गए हैं, BE लंब है AC पर और CF लंब है AB पर। तो हमें ये साबित करना है कि ये दोनों शीर्ष लंब बराबर है, ये BE और CF आपस में बराबर है, ये हमें सिद्ध करके यहाँ दिखाना है। तो चलिए पहले लिख लेते हैं क्या दिया हुआ है। दिया है कि त्रिभुज ABC एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, और इसमें क्या दिया हुआ है कि AC और AB बराबर है, यानी AB AC के बराबर ये दिया हुआ है, AB AC के बराबर है। और फिर उसमें BE का रहा है लंब है AC पर और CF जो है लंब है AB पर। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि ये दोनों शीर्ष लंब आपस में बराबर है, यानी यह BE जो है ना CF के बराबर है, ये हमें दिखाना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो अब यहाँ लिखते हैं इसका प्रमाण और लेते हैं हम लोग दो त्रिभुज, कौन कौन सा देख लेते हैं, त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज ए CF में। ध्यान से देखिए ए बी ई और ए CF में, इन दोनों में तीन चीजें चाहिए ना, तो देखो तो एक A B equal to A C हो जाएगा, एंगल ए दोनों में उभयनिष्ठ हो जाएगा और ये लंब होने के कारण 90 90 हो जाएंगे, तो हो नहीं जाएगा। तो पहले लिख लेते हैं कि angle angle A E B बराबर एंगल ए एफ सी, प्रत्येक 90 हो जाएगा, लंब होने के कारण प्रत्येक 90 हो जाएगा, समझे ना, दोनों 90 90 हो जाएंगे लंब होने के कारण। चलिए देख लीजिए ए ई बी ये वाला 90 होगा और ए एफ सी यह वाला 90 होगा। चलिए दूसरा चीज, तो यहां पर ए बी जो है ना, ए बी इक्वल है आपके किसके, ए सी के, यह दिया हुआ है हमारे पास क्वेश्चन में दिया हुआ है। और तीसरा क्या हो जाएगा, तो एंगल ए बराबर में एंगल ए उभयनिष्ठ हो जाएगा, दोनों में है। चलिए तो इस त्रिभुज में देखो, इस त्रिभुज में देखें तो यह दो कोण हमने दिखाए हैं, इस त्रिभुज के दो संगत दो कोणों के बराबर, और यह भुजा ली है, तो ये कैसे सर्वांगसम हो जाएगा, यहाँ पे लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए BE सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए CF के। कैसे? एंगल एंगल साइड सर्वांग समता से हो जाएगा। और जब ये सर्वांगसम हो गया तो यहां से आपका यह बी जो होगा बराबर हो जाएगा CF के। कैसे? सीपीसीटी से। समझ गए? चलते हैं अब अगले क्वेश्चन पे। Question number.